आज है छुट्टी का दिन। रूही और उसके पापा को बहुत दिनों से paneer की सब्ज़ी खाने का मन था और घर में जो paneer पड़ा था उससे सोचा जो इंस्टेंट वाली GRAVY के साथ paneer की सब्ज़ी बन जाए वो बना देती हूँ। तो सबसे पहले GRAVY की तैयारी कर लेते हैं। एक प्याज को मैंने यहाँ पतला काट लिया है और टमाटर को बड़ा रखा है। ये मैं दो लोगों के लिए सब्ज़ी बना रही हूँ, उस हिसाब से मैंने यहाँ पर एक प्याज और दो टमाटर लिए हैं। अब एक पैन में दो चम्मच जितना Oil लेंगे। Oil जब गर्म हो जाए तो उसमें थोड़ा सा जीरा, चार पाँच लहसुन की कलियाँ, अदरक और एक हरी मिर्च डालेंगे। अब जो प्याज काट के रखी थी ना, वो ऐड कर देंगे। और यहाँ पर मैंने थोड़े से धनिए के डंठल भी ऐड किए हैं। अगर आपके पास ये हो तो इसे ज़रूर ऐड करें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो चलिए अब हम इसमें थोड़े खड़े मसाले ऐड कर लेते हैं। हमें ज़्यादा नहीं चाहिए। एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक या दो हरी इलायची और एक तेज पत्ता, बस हमें इतना ही चाहिए। अब हम इसे भी ऐड कर देंगे। अब जो टमाटर काट के रखे थे वो डाल देंगे। थोड़ी सी हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, दो से तीन Kashmiri Red Chili और मैंने यहाँ पर सात से आठ काजू और एक चम्मच जितने मगज तरी डाले हैं। इससे GRAVY गाढ़ी और क्रीमी बनेगी। इन सबको हमें अब अच्छे से मिला लेना है। यहाँ पर मेरी लाल मिर्च भी ख़त्म हो गई है तो मैं इसे निकाल रही हूँ। अब हम इसमें आधा कप जितना गर्म पानी डालेंगे। इसको हमें ढक के 10 से 12 मिनट तक पकाना है। अब हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं। इसमें अभी भी थोड़ा पानी है, लेकिन GRAVY के लिए हमें इतना पानी चाहिए होगा। अब हम दालचीनी और तेज़पत्ता को निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो चलिए, जब तक ये ठंडा हो रहा है हम paneer को काट लेते हैं और मसाले के साथ उसे थोड़ा सा सेक लेंगे। इसके लिए हम पैन में थोड़ा सा Oil ले लेंगे और उसमें paneer ऐड करेंगे। थोड़ी सी हल्दी, मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा ही नमक डालेंगे। इन सबको हमें अच्छे से मिला लेना है। सिर्फ दो मिनट तक ही हम इसे सौते करेंगे, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं करना। यहाँ एक बात का हमें खास ख्याल रखना है कि गैस की फ्लेम हमें हाई रखनी है, वरना जो हमारा paneer है वो सॉफ्ट नहीं रहेगा, हार्ड हो जाएगा। देखो, मैंने सिर्फ यहाँ दो मिनट ही उसे सौते किया है, सिर्फ उसके ऊपर की परत ही बनी है, लेकिन हमारा paneer बिल्कुल सॉफ्ट है। तो चलिए, अब ये भी ठंडा हो गया है तो इसको हम मिक्सचर जार में ले लेंगे और इसकी GRAVY बना लेंगे। हमारा paneer और GRAVY दोनों रेडी है। तो चलिए अब हम paneer की सब्जी बना लेते हैं। आज मैं इसे मिट्टी के बर्तन में बना रही हूँ। सबसे पहले थोड़ा सा Oil लेंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा और यहाँ पर मैंने आधी हरी मिर्च को काट के डाला है।
अब हम इसमें आधी कटी हुई प्याज डालेंगे। इसे हमें आधी मिनट तक सौते कर लेना है। अब एक चम्मच जितना अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे और जब तक प्याज का कलर थोड़ा चेंज नहीं हो जाता, तब तक हमें इसे भून लेना है। अब इसमें एक टमाटर ऐड करेंगे और तुरंत ही थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। अब हमें इसे मिलाकर सारे मसाले कर देने हैं। मसालों में सिर्फ हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और धनिया जीरा पाउडर ही डालना है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और मसालों को भी एक मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। तो चलिए, यहाँ पर हमारे टमाटर भी गल गए हैं। तो अब हम इसमें थोड़ी सी शिमला मिर्च ऐड कर देंगे, जो टोटली ऑप्शनल है। अब हमने जो पेस्ट बनाई है उसे एक छन्नी से छान लेंगे। ऐसा करने से हमें बहुत ही स्मूथ पेस्ट बनके मिलेगी। हम इसे कितना भी अच्छा पीस ले, लेकिन कुछ ना कुछ तो हमेशा रह ही जाता है। इसीलिए मैं हमेशा ये GRAVY को ऐसे छान कर ही यूज़ करती हूँ। इस GRAVY को हम चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पका लेंगे। अब हम इसमें paneer ऐड कर देंगे। अगर आपको GRAVY थोड़ी सी ज़्यादा गाढ़ी लगे तो आप इसमें थोड़ा गर्म पानी भी ऐड कर सकते हो। अब इसमें फ्रेश मलाई ऐड करेंगे। आप घर की बनी मलाई भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने कसूरी मेथी को हल्का सा तवे पे भून लिया था, उसे क्रश करके डाल रही हूँ। सिर्फ हल्का सा Garam masala हम यहाँ पर डालेंगे, ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है। इस सब्जी में मसाले जितने कम होंगे ये उतनी ही टेस्टी लगेगी। अब हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। नमक हमें थोड़ा ही ऐड करना है क्योंकि पहले हमने टमाटर में भी डाला था और हम जो Butter डालने वाले हैं उसमें भी नमक रहता है। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम paneer में से एक टुकड़ा paneer का बचा कर रख दिया था, उसे हम ग्रेट कर लेंगे। ऐसा करने से सब्जी का टेस्ट और बढ़ जाता है। मैं paneer की हर सब्जी में लास्ट में थोड़ा सा paneer ग्रेट करके डालती हूँ, मुझे उसका टेस्ट बहुत पसंद आता है। तो चलिए लास्ट में ऊपर से थोड़ा सा धनिया ऐड कर देते हैं। बहुत ही कम टाइम में हमारी ये टेस्टी paneer की सब्जी बनके रेडी है। अगर घर में सारा सामान पड़ा हो तो paneer lababdar बनाने में सिर्फ आधा घंटा ही लगता है और ये इतनी टेस्टी बनती है कि आपको रेस्टोरेंट जाने की भी ज़रूरत नहीं। सच में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। अभी हम इसे ढककर साइड में रख देंगे ताकि वो गर्म ही रहे। तब तक हम पराठे बना लेते हैं। जब आपके घर में अचानक से कोई गेस्ट आ जाए तो आप ये सब्जी बना लो, गेस्ट भी इसे खाकर खुश हो जाएंगे। हमारे पराठे भी बनके अब रेडी है और सब्जी को देखकर सबको ज़्यादा ही भूख लग गई है। पहले मैंने सिर्फ पराठा ही बनाया था, फिर इसके साथ खाने के लिए थोड़ा सा जीरा राइस भी बना दिया। आज का paneer बहुत ही सॉफ्ट है। अगर सब्जी में paneer सॉफ्ट हो तो मज़ा ही आ जाता है।
मैंने जब पहला बाइट खिलाया वो इतना खुश हो गए, उनको सब्जी बहुत पसंद आई। वो कहने लगे आज तो सब्जी पक्का कम पड़ेगी। रूही भी इंतज़ार कर रही थी खाने का और बोलने लगी मम्मी बहुत टेस्टी है, thank you.